Hey what is up guys welcome to another video और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले है Cooler Master MW E450 80 Plus Bronze V2 का And this one is Cooler Master MW E450 80 Plus White V2 But still जो दोनों के इंटरल कंस्ट्रक्शन होते हैं काफी सेम है अगर हम बात करें power supply review की तो power supply review करना काफी मुश्किल काम होता है और इंडिया में यहती power supply reviewers है उन्हें इतितादा electronics की knowledge होते नहीं deep में की एक power supply का अच्छा तरीके से review कर पाएं और इसकी performance test कर पाएं वेल अगर मेरी बात करें तो मैंने यहाप खुद का power supply tester बनाया है ताकि मैं power supply को अच्छी तरीके से review कर पाऊ और इसलिए चलि मैं video upload नहीं कर रहा था और यहाँ पर है power supply हम लोग इसे open भी करके देखने वाले हैं और अंदर क्या क्या होता है सब कुछ चेक करने वाले है इस power supply review गोना भी very epic इंडिया में ऐसा review पहली बार आएगा so let's make it begin so let's start our review और यह है वो cooler master mwe 450 80 plus white और यह power supply आती है तीन साल की warranty के साथ और हाँ जो इसका bronze वारे सहने वो आता है चुली 5 साल की warranty के साथ although दोनों के internal construction काफी same है अंदर से although it's a budget power supply बट इसका जो look है और इसका feel है काफी premium feel होता है जैसे कि आप देख सकते हैं आपे जुसके labels हैं वो काफी जादा अच्छी तरीके से लिखे हुए हैं जो इसका fan है काफी बड़ा है और जो front label वो भी काफी अच्छा लगा है तो काफी premium look दे जाता है इस power supply को अगर हम बात करें के cables की यह काफी अच्छी quality की flat black cables जो की PVC के बने हुए और काफी जादा flexible है अगर हम बात करें इसके material की तो यह बने हुए 99.99% copper से जो की 18 गिच के wire से सारे के सारे और अगर हम बात करें से connectors की and connector quality की तो वो भी काफी अच्छी है तो इसका मतलब अगर आप इससे PC build करते हैं तो उसकी cable management में काफी अच्छा आपो काफी look मिलेगा और काफी premium और काफी clean look मिलेगा और बात करें इस power supply की plastic quality की और जोसकी connector quality की तो वो भी काफी premium में देख सकते हैं आप काफी high quality की plastic यूज की गई है यहाँ पे तो चलिए करते हैं इस power supply का real life test तो मैंने इस power supply को 3 PC में लगाया जो मेरा first PC से पहला वाला है कि मैंने आपको next मतलब जो मेरा नया वीडियो आया था उस मेंने टेस्ट करके दिखाया था तो इस टेस्ट मैंने इन तीनों PC से पे से टेस्ट किया इस power supply को और तीनों की तुनों PC में इसने two hour stress test CPU plus GPU 100% load पे और जो हमारा eight hour ideal test था वो सब पास कर लिया तो यह power supply मैं कह सकता हूँ कि यह काफी stable power supply है एक budget PC के लिए anyway तो यह रहा मेरा power supply टेस्ट जो मैंने बनाया था और यह रही वो power supply तो इसमें देखिए बहुत सारे connectors और बहुत सारे displays लगी हुई है ताकि हम लोग चांद सकी power supply किता voltage किता current निकाल रही है तो देखिए यह power supply पे बहुत सारे connectors होता है जहां से यह power supply अपनी power को deliver करती है especially PCIe and CPU connectors और यहाँ पर जो हमारा 24-pin connector से वो भी काफी ज़्यादा important होता है इसमें भी काफी ज़्यादा power deliver होती है तो हम लोग से पहले इस 24-pin connector को इस जो मेरी मैंने power supply tester को पर connector बयाना रखा है उस पर connect कर देंगे कुछ इस type से और फिर मैंने यहाँ पे 8-pin CPU connector को split करके 4-plus-4-pin CPU connector में लगा दिया है इस type से तो यह इस type से हमारी power supply tester जो है इस power supply से power consume करेगा और फिर हम लोग input power upon output power times 100 करके efficiency calculate करेंगे और काफी सारी चीज़े से calculate करने वाले है तो इस type से हम लोग इस power supply को setup कर दिया है और हम लोग इस power supply को अब लगा देंगे power on करेंगे और इस type से हम लोग इस power supply को test करेंगे और मैं अपने power supply tester का थोड़ा सा अंदर का look दिखाया जाता हूं इस type से तो यह basic सा cabinet है जिसके अंदर मैंने power supply tester को बनाया है तो हम लोग इसका side पर हटाएंगे और देखेंगे यहां पर इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है तो देखिए पूरा-पूरा handmade circuit है इसकी जुत्ती मैंने सारी चीज़े बनाई है सारी handmade है यहां पर fan है जो की hot air को blow करता है बाहर की side में और जो यह circuit देख रहे है PCB यह सब म मेरा power supply tester complete हो गया है और मैंने इसे complete कर लिया है तो चलिए करते हैं इसको अच्छे तरीके से test तो मैंने power supply की सारी testing complete कर ली है and you can see the results here cooler master MWE 450 80 plus bronze वाली power supply है वो थोड़ा सा जादा बेटर perform कर रहे है rather than cooler master MWE 450 80 plus white दोने में के जो difference है यहां पर बहुत ही minimal है बाट अगर आप 10 to 2% का load देखे तो वहां पर cooler master MWE bronze वाली power supply है वो थोड़ा better perform करती है ऐसा इसलिए क्योंकि जो इसकी power supply का थोड़ा control circuit में थोड़ा सा चेंजमेंट लाए गया है यह power supply work करती है low load पे burst mode पे burst mode में क्या होता है कि जो हमारी power supply होती है कुछ second के लिए on होती है फिर off हो जाती है तो उसकी वेज़े से यहां पर भी थोड़ा बहुत जो नाज में मिलती है वो acceptable होती है थोड़ी ज्यादा ने होती है बट स्टिल यह दोनों की दोनों power supply अपनी range में काफी अच्छा perform कर रही है तो जैसे कि आपने इस graph में देखा यह power supply जो perform कर रही है काफी जादा better perform कर रही है इवें जो इनकी efficiency है 10% load से 100% की बीच में सभी जगह पे 80% efficiency इन दोनों power supply में हमें देखना को मिल जाती है नेक्स अगर हम बात करें इस power supply की voltage regulation की तो यह पर आप देख सकते हैं जो voltage variation होता है 10-100% load में तो 12% का voltage variation है वो 0.5% में होता है जो की काफी जादा accurate है क्योंकि यह बहुत जादा power supply जो बनी हुए काफी जादा modern है और इसका जो design है काफी modern है अगर हम बात करें 5V और 3.3V रेल की तो वो भी काफी जादा accurate है और 5V जो stand-by वाले रेल है वो थोड़ा कमजोर है क्योंकि actually जो minimal power supply होती है और बहुत ही कम power provide करती है इसलिए वो power supply की जो variation है voltage वाली काफी जादा है 0-100% load में but still that's quite okay क्योंकि देखे जो इसका voltage variation है किसी भी power supply में 5% के उपर नहीं जा रहा है और इस price पे कोभी power supply इतना मुझे लग नहीं लगता है कि इतनी अच्छी voltage regulation provide करेगी so that's a big point for cooler master MWE जो कि इस power supply को बहुत ही जादा stable बना देती है अलाग अलाग टाइप के PC's पे तो मैं इसे recommend करता हूँ कि अगर आपको कोई ज्यादा अच्छा PC बनाना है जिसमें मलब आपको voltage stability मलब voltage stability के ज़रूरत है तो यह power supply उस जगह पे काफे ज़दा अच्छी परफॉर्म करने वाली है और मैं अगर बात करूँ इस power supply के temperature की जो primary side ही हीट सिंग है उसका temperature 15 मिनिट के full load stress test के बाद सेटल हुआ जाके almost 62 degrees Celsius के आसपास तर जो कि काफी अच्छी बात है क्योंकि इस power supply के temperature है वो 100% लोड पे 50 मिनिट बाद test किया गया तो इस graph के हिसाफ से आप देख सकते हैं जो power supply के temperature हो 60 degrees के आसपास ही रहने वाला है इस power supply के अंदर और और शायद 65 degrees most बहुत ही रेरली हीट करें अगर इसे अच्छा airflow मिलता है तो बात करेंगर सेकेंटरी साइड हीट सिंग की तो वो काफी जादा temperature मिन्टेन रहता है और 55-56 degrees के अंदर ही रहता है जो काफी अच्छी बात है क्योंकि इसमें जो सेकेंटरी साइड में की लाफ भी काफी ज़्यादा बढ़ जाती है इसकी वजए से तो दैट्स कॉइट नाइस और यह पार सप्लाइड का जो टेमबर्चर काफी ज्यादा अच्छा है मैं काउँग इस प्राइज में तो बहुत अच्छी बात है अगर हम बात करें इस पार श्प्लाइड के प्रिटेक्शन फीचर्स की तो जो आप पर ओवर करेंट प्रिटेक्शन सेट की गई इस पारसप्लाइब पर 12 वुल्ट रिल पर वह है 45 एंपियर जो कि कॉइट नैस और काफी बराबर तरीके से सेट की गई है जो कि बहुत अच्छी बात है इस पारसप्लाइब को काफी साथ रिलाइबल बना देती है एंड नेक्स अगर हम बात करें ओवर पावर प्रोटेक्शन तो यहाँ पर यह सेट की गई ही 120 पसंट कंबाइन लूट पे तो इस टूटल 540 वाट्स एंड नेक्स करन कूल्ड फैन है अगर टेमर्चर बढ़ता है अंदर तो जो पारसप्लाइब का फैन होता है तेज हो जाता है अगर हम बात करें सेल्ज प्रोटेक्शन की तो इसके अंदर लगा हूँ है मेटल ऑक्साड वेरियस्टर एंड इंडर्स प्रोटेक्शन के लिए हैं पर यूज क तो एक्चली कवर ओपिन करने के बाद हमारे पास यहाँ पर हमारा फैन अलग होचुका है और चोटी सी PC यहाँ पर लग हुई है साइड मॉंटेट तो यह एक्चली फैन कंट्रोल करने वाली PC और इसके अंदर लगे हुए हैं और पूरी पारसप्लाइब यहाँ पे आप थर्मल कंट्रोल की तरह से और थर्मल कंट्रोल यह काफी अन्नोन ब्रैंड है मेरे लिए तो तो मैं कह सकता हूँ कि शायद यह चीप ब्रैंड होगा और अगर हम बात करें इस पार सप्लाई की बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पे तो फर्स लुक में काफी जाथ अच्छा इंप्रेश्य है लेकिन उससे पहले हम लोग इस पार सप्लाई को ओपन कर लेते हैं सही से सो इस पार सप्लाई इस डिजाइंड बाई गॉस पावर एंड कुलर मास्टन ने इसे साथ में बिलके बनाया है तो यह पीसीब एक्च्छली देखिए इसे कनेक्टेड है यहाँ पे जो मारा इन्पुट प्लग होता है उससे तो मैंने सबसे पहले कट कर देता हूं ताकि हम लोग इस PCB को और डीप्ली स्टेडी कर पाएं तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसका रिव्यू इन्पुट साइड की तरफ से तो सबसे पहले इन्पुट में आपको दो केवल मिल जाते हैं जो हमारी एसी इन्पुट लेते हैं उसके बाद यहां पे लगा हुआ है फ्यूज मेंस पे उसके बाद एक मेटल ऑक्साड ब्लू कलर का और उसके बाद हमारा यहां पे फिल्टर लगा हुआ है और इसके बाद हमारी पावर स्प्लाई काम करती है एसी डीसी में यहां पे लगा हुआ है फुल ब्रिज रेक्टिफार जो की अलग से हीट्सिंग में माउंटेड है जो की काफी अच्छी बात है यहां पे और प्लस पॉइंट और यहां पे इसके आगे लगे हुए है APFC circuit और इसका capacitor जो की capacitor है Capscon की तरफ से जो की एक low side कह सकता हूँ मैं इस power supply के लिए और इसके जो बागी capacitor लगे हुए है सारे के सारे Capscon की तरह से है इस variant में और इसका जो European variant आता है उसके अंदर ज्यादा अच्छी वालिड़ी capacitors है इविन मैं कह सकता हूँ कि एक top quality capacitor है एक budget unit के लिए और वह है E-Light की तरह से जो की काफी अच्छे brand है to be honest but अगर मात करें Capscon की तो Capscon का काफी जादा reputation bad है and still it's a budget power supply तो I can accept that too तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस power supply के MOSFETS की especially primary sutures की तो जो यहाँ पर MOSFET लगे हुए है दो यह बने हुए है इंफिरियन की तरफ से आने वाला MOSFETS ये भी एक power supply का है और जो दूसरा है ये भी एक power supply का ये है great power की तरफ से आने वाला MOSFETS ये budget power supply में लगा हुआ था बट ये MOSFETS इन JCN वालों से जादा बेटर है लेकिन बट स्टिल ये वाले MOSFETS वाले इतने भी खराब नहीं है औ और बागी बात करें इस power supply की तो किस टैब से बनी हुए आप देख सकते हैं इसके component में काफी जादा gap है ताकि airflow काफी अच्छा है और components cool रहे है और गर बात करें इस power supply की primary side topology के तो ये है half bridge resonance LLC converter और यही चीज़ इस power supply को outstanding मनाती है इस budget पे इसलिए मैं कहता हूँ कि ये power supply काफी जादा efficient होते हैं इसमें losses कम होते हैं इसलिए इसमें छोटी छोटी हीटिसिंग लगा गए है क्योंकि देखिए बड़ी हीटिसिंग की जरूरत नहीं क्योंकि MOSFET हीट होंगे नहीं तो इसलिए यहां पर छोटी हीटिसिंग लगी हुई है और बात करें secondary side की तो यहां यहां पर यूज के गए हैं components यहां पर यूज के गए हैं actually इसे बोलते हैं active rectifier active rectifier में diode के जगा MOSFET यूज कि जायते हैं ताकि जो conduction losses होते हैं वो भी कम हो सके और efficiency काफी ज़्यादा बढ़ जाए और इसलिए यह power supply इतने कम price में इतने ज़्यादा अच्छी performance लेती ही क्योंक इसका जो design है काफी जादा modern है और इसलिए यह इसका design इस power supply को outstanding मनाता है एक budget unit में और हम थोड़ी सी और बात करें DC to DC converter के बारे में तो मैं आपको बता तो जो आप एक circuit देख रहे हैं 90 degree पे लगी हुई है और इसमें 2 coils लगी हुई है उन्हीं actually बोलते हैं DC to DC converter actually यह करते क्य इसी टाइप से यह DC DC converter 5V मतलब 12V के लेके 5V और 3.3V में convert करते हैं ताकि power supply जो है उसकी voltage काफी स्टेबल रहा और इस लिए इस power supply ने काफी अच्छी power supply को beat कर दिया है इस price range में क्योंकि इसमें DC DC converter लगे हुए थे voltage है voltage stability की बात करते हैं तो उसमें फाइन लेकर बात किजाए इसकी soldering quality की PSU के तो soldering quality काफी decent और clean है तो जिसकी वज़े से मैं कहूंगा की काफी अच्छी बात है हाँ और PCB भी single light PCB है और काफी अच्छी quality की है so that's nice and no problems here तो हमने इसी के साथ अपनी power supply की सारे जीज़े कवर आप कर ली है और चली हम लोग करते हैं इसका sum up और देखते हैं इस power supply का conclusion कहा निकलता है so let's talk about bottom line so सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ इसकी voltage stability के तो voltage stability काफी ज़्यादा अची है DC to DC converter के वज़े से इसकी voltage stability है इस प्राइजरे में कोई भी power supply इत्ती अच्छी voltage stability आपको नहीं दे पाएगी so that's a very nice cooler master और इसकी जो platform है वो है LLC converter जो की बहुत इच्छी बात है इस प्राइजरे में कोई भी power supply इंडिया में इत्ती अच्छी design की power supply अपको नहीं देती है so that's another very good point for a cooler master but I am not happy with its capacitors क्योंकि जो इंडियन वर्जने उसमें Capscon की capacitors यूज के गया है क्योंकि इसका price भी काफी कम है so मैं इससे नरास हो नहीं हो लेकिन but disappointed जरूर हूँ और दूसरी बात इसका cooling fan है वो भी इतना ज्यादा अच्छा नहीं है मांक्स दूँगा तो मैं कहूंगा कि यह power supply almost 10 में से 8.5 डिजर करती है जो कि काफी जाधा reliable है and इस price range में इससे जाधा reliable मुझे रखता कोई जाधा power supply मिलेगी और दूसरी बात अगर हम बात करें इस power supply के reviews की जो कि मैंने बहुत सारी reviews पढ़े हाड़ वेबसाइट पे and अलाग अलाग जो customers ने खरीदे उनके देखे तो उसमें मुझे पता ते लाग कि हाँ यह power supply actually काफी साथ reliable है so that's a very good point so sum up करने के बाद हमने इसे पता लागा कि यह power supply ज़रूरी deserve करती है and this is I think one of the best power supply in Indian market at this price तो इस power supply के आप लोग जा सकते हैं साथ at this price यह power supply 5 year की warranty देती है and अगर बात करें दूसरी power supply की तो इस price range में Corsair CV 5 year की warranty देती है but Corsair CV का design है वो काफी इससे पुराना है तो मैं Corsair CV recommend नहीं करता हूँ अगर आप इससे better जाना जाते हैं तो at least you can go with Corsair CX 450 but अगर हम आद करें Corsair CX 450 की अगर उस power supply और अगर European power supply को compare करे MWE series की तो मैं free service में पे MWE को recommend करता हूँ बट इंडिया में Corsair CX 450 जो नहीं जो variant आती है उसमें भी capacitors काफी अच्छी quality यूज के गए है compare to Cooler Master पता नहीं को Cooler Master ने यहाप इंडियन वरजिन में capacity की quality क्यों घटा दी but anyway इसका price भी काफी अच्छा है Corsair CX का थोड़ा price बढ़ जाता है तो इसलिए power supply अपना spot deserve कर दी हो और इसके I think असपास कोई power supply रिकम है मतलब stand नहीं करती है इस price range में इतनी अच्छी quality के साथ but still capacitors की quality तो मैं मैं समझता हूंग एक बड़ा point है इसके लिए but I will suggest कि इसके जाना सही रहेगा and with these words हम लोग video के end की तरफ पहुँच चुके हैं अगर आपको video अच्छा लगा तो you can like this video and subscribe my channel और मुझे support करने के लिए आप मुझे instagram पे मुझे message कर सकते हैं and we can discuss a lot on power supplies and other stuffs और बात करें future की videos की तो future की videos आते रहेंगे but मैं college जोन कर रहा हूं तो शायद video आने में time लगे but I will try my best तो बस video यहीं तक था thank you very much देखने के लिए and see you later good bye सबस्टापने की यहीं जरो को